साथियों को मेरा नमस्ते मैं हूँ शालिनी वर्मा आज आपको बतानी जानी हूँ एक स्विच वर्ड और एक एंजल नंबर और उसको यूज करने का तरीका जब आप ऐसी प्रॉब्लम में अगर हैं कि आप सामने वाला विक्ति आपको धोका दे रहा है आपको चीट कर रहा ह लेकिन किसी भी तरह से आपको सच्चाई आपके सामने नहीं आ रही है means आप उसको एक्सपोज नहीं कर पा रहे हैं सामने आपको लगता है कि यह जूट बोल रहा है दिखावा कर रहा है मकर उसको रियलिटी में सामने दिखाना या देख पाना वो जब आपके लिए impossible हो त लेकिन actual में जब आप अकेले होते हैं तो उनका वेवार आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता दूसरों के सामने दिखावा करके वो खुद को बहतर दिखानी की कोशिश करते हैं बहुत घरों की questions ऐसी होती है सभी लोग समझ रहे होंगे मैं क्या कह रही हूँ तो अ नंबर को और इस switch word को आप chant भी करेंगे और साथ में आप इसको draw भी करके रखेंगे situations मैंने आपको बता दी ऐसी कोई भी situation जहां आप सच्चाई को बाहर लाना चाहते हैं किसी का सच सामने लाना चाहते हैं मान लीजे आप किसी relationship में हैं और आपको ऐसा लगता है कि सामने व नहीं आ पा रही है आप उसको लेकर परेशान है तो फिर आप जो switch word use करेंगे वो है सत्या अनमास्क चैंट करना इसको शुरू कर दीजिए मन में यह intention डालिए कि जो सामने वाला वेक्ति मेरे साथ धोका दे रहा है इसकी सारी सच्चाई सब के सामने आ जाए इसके लिए मै चैंट कर रही हूँ तो आप क्या बोलेंगे सत्या अनमास्क मेंज किसी भी तरह से इसको अनमास्क कर दो यह जो चेहरे पे इसमें मुखोटा पहना हुआ है अच्छा होने का उसको उतार के इसकी सच्चाई सब के सामने ला दो तो आपका switch word हो गया सत्या अनमास्क लगाता चैंट करना शुरू करिए पूरे भरोसे के साथ तो इससे सामने वाले की सच्चाई क्वलीगी दूसरा एंजल नबर जब भी आप सच को सामने लाना चाहतेों वो सच्चाई को सामने लाना चाहते हों तो एंजल नंबर लंबा सा एंजल नंबर है नोट करिए 774 778 774 की बाद थोड़ा सा गैप है पॉज है जहां में रुकी हुआ गैप दो या कॉमा लगा दो 774,778,444,558 यह है आपका एंजल नंबर जो आप सच को सामने लाने के इस एंजल नंबर को आप क्या करेंगे चैंट भी करेंगे और लेफ्ट बोडी पार्ट पे भी लिखेंगे चैंटिंग लगातार यह सोच कर करेंगे कि उस सामने वाले विक्ति की पूरी सक्चाई मेरे सामने खुल जाए मैं उसके लिए इस एंजल नंबर को लिख रहा हू और chant कर रहा हूँ, यह दोनों तरीके से आप इस्तिमाल तो करेंगे ही, इसके अलावा एक और method है, जिससे आप use करेंगे, देखिए, कैसे आप use करेंगे इसको? जिसको हम energy circle method बोलते हैं, कैसे इसको use करते हैं, देखिए, आपने क्या करना है, एक white paper ले लेना है, white paper मैं board पर बना रही हूँ, आपको white paper ले लेना है, बनाईए ऐसा circle, circle बना दिया, circle के अंदर यहां पर उपर सबसे उपर नाम लिग दीजिए, मेरा नाम शालिनी है, मैंने शालिनी लिग दिया, ठीक है, आपने शालिनी लिग दिया, अब आप यहां पर क्या लिखेंगे? सत्या जो मैंने आपको बताया है सत्या अनमास्क जो मैंने आपको स्विच वर्ड बताया है आपने वो लिख दिया सत्या अनमास्क दूसरा जो एंजल नमबर मैंने आपको बताया है वो लिख ये 774,778,444,558 ये आपने ऐसे करके लिख दिया बीच में आपने switch word और angel number लिख दिया और नीचे उस वेक्ती का नाम लिख दीजे माली जीए मैं रश्मी के बारे में कुछ जानना चाहती हूँ तो मैंने यहाँ पर लिख दिया रश्मी यानि मेरे सामने रश्मी की पूरी सक्चाई को सामने ला दो या मेरे सामने रश्मी की पूरी सक्चाई सामने आ जाए अब माली जी इस कागज में आपने बनाया है इस कागज को आप क्या करेंगे घर की किसी भी दिवार पे चिपका दे घर की दिवार पे अगर चिपकाना आपके लिए आसान नहीं है तो घर में, अलमारी सबके घर में होती है, आपके घर में कोई अलमिडा हो, उसके ऊपर ऐसे करके चिपका दीजी ऐसे, जहां पर कोई भी नहीं देखी और ये चिपका भी रहे, इसको छुपा के नहीं चिपकाते परदे के पीछे, मगर आप ऊपर चिपका सकते हैं, कहीं भी उँचाई पर ऐसी जगे चिपका दें या रख दें ऐसा, दबा कर रख दें ऐसा कि आपका काम भी होता रहे और किसी को पता भी ना चले, जो लोग ये बोलते हैं, घर में सब लोग देखींगे तो प्राब्leμ हो जाएगी, तो आप यही कर सकते हैं इसको किसी भी उची जगे पर ऐसा रख दीजिए दबा दीजिए या चिपका दीजिए इसका रिजल्ट आएगा 24 गंटे एनरजी मिल रही है इस नंबर की जो भी इस विक्ति की सक्चाई होगी वो आपके सामने आ जाएगी तो यह बहुत ही effective switch word और angel नंबर है जो सामने वाले विक्ति की सक्चाई को पोल को खोल के आपके सामने रख देगा उसका कोई भी राज अब सीक्रिट नहीं रह जाएगा आपके सामने इस्तेमाल करिए switch word को और angel नंबर को और अन्मास्ट कर दीजी उन लोगों को जो आपको चीट करते हैं तो मैं पिर मिलूंगी तब तब सबको नमस्ते